दोस्तो टार्गेट विद पियस परिहार चैनल में आपका स्वागत है सुबह के इस वीडियो में ऐसे सूचना होती हैं जो भीन समचार पत्रों पर चाही भी होती हैं और विद्धार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं इसमें आप लोगों को 200 फेपर भी देखने को मिल जाएंगे और 2000 से जादा बहुववकल भी प्रसन देखने को मिलेंगे और उनकी पूरी विश्टित द्याक्टा भी देखने को मिलेगी साथ में कोथिन आंसर तो आपको मिलेगा ही पूरा का पूरा history material भी इस पुष्टक में उपलब्द है यह दे सकते हैं इस पुष्टक को यहाँ पर यह question answer दिये हुए है और उसके निशे यहाँ पर यह chapter वाइस पूरा का पूरा history material है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा जारकन TAT की चोची प्रकाशन की study guide तो आती ही है साथ में आप लोगों को practice set भी मिल जाएगा जैसे यहाँ पर देखिये लिखा हुआ है कि 3000 से जादा इसमें बहुत कल पीपर संद दिये वे 20 practice set है और 200 पीपर इसमें भी आपको मिल जाएगे सभी कापी किताबों की दुकानों में धरकन TAT की यह best books मिल जाएंगी और अगर आप लोग online मंगवाना चाहते हैं तो उसकी link मैंने description box और comment box से दोनों जगे अवलब करा दी है अगर आप लोग चाहें तो online भी मंगवा सकते हैं चल यह बात करते हैं सबसे पहले शिक्षक बढ़तियों की चाहे वो प्रात्मिक हो, चाहे वो TGT-PGT हो, चाहे वो LT हो तो सुरुआत करते हैं नीचे से प्रात्मिक से शिक्षकों की कमी से नहीं हो रहे परिशदी स्कूलों में दाख लिए यह सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में सिक्षकों की बेहत कमी है मीडिया के हवाले से ऐसा साध ही कोई दिन हो जिस दिन ऐसी जानकारी ना दे गई हो कि इस विद्याले में इतने विद्यार्की हैं और इतने कम शिक्षक हैं या किसी किसी विद्याले में सिक्षक ही नहीं है और हमारा अनुपाद, समानुपाद पूरा है तो ये कैसे आखिर काख हो रहा है दो तरीके की जो न्यूज हो कैसे आ रही है यहाँ पर देखिए लिखा परिसधी विद्ध्यालियों में शिक्षिकों की कमी का असर नहीं पंजी करम पढ़ रहा शिक्षा में एक तुम गरीब है और शिक्षकों की कमी की वज़े से इसमें कोई करता है चाहे जितने गरीब हो चाहे जो भी हो अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देना चाहते हैं उनकी जिन्नकी खुद कैसी विबीती हो पीडी हैं वो पड़े लिखे और अच्य रोजगार को प्राप्त करें और में जब किसी विद्याला में च्छक ही नहीं होंगे तो इसकोल में पढ़ाया जाते हैं और जायतार लोगों को कहना है इसी लिए डिवीशन नहीं करवा रहा है लोग गंगादीन इसकूल की इस्तित्थ तो इससे भी जाता खराब है जर जर विड़्यालय को तोड़ दिया गया है और यहां पंजीकत बच्चों को मक्का खेडा इसक उसरे विद्याला के बच्चों को भी इसी कमरे में पढ़ाने के लिए का गया है, दोनों स्कूलों को मिलाकर कि करीब पचास बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी कीवल एक शिक्षा मित्र पर है, आपको पता होगा सरकार ने क्या का था वी पत्र में, 22 अनुपात है, 22 ब हो być और स्सेटों का स्मा योजन हो थो विद्यालियों में बताए कि सिक्षकों के कमी और स्सासन को दोती है, शासन इस तर पर जारी पहसेले के दर पर कारेगा, कर लें आ स्मा योजन उससे भी कुछ नहीं हो पाएगा, क Dollet यह लेकर देलेड प्रतम और तरतीस समेश्टर परिच्छा के लिए अभीदर की एक दिन के लिए बढ़ाई गए गए अब बैटी एक अजगर्स तक आनलाइन आभीदर कर सकती हैं डेलेड की समेश्टर परिच्छा आठ से लेकर के 14 अगस्त के बीच में कराई जाएगा अगली सुचना लेकर के हैं लुवरायोग में हो चाहे वह वो सिक्षण रेशालाह में हो अर हमेशा से रटब-ढ़ाय जवाब आता रहा है कि अन्तिम् prevention में ने's और वही रेटा रेटा है जवाब यहाँ पर दिया गया लिखा है कि LTGIC सहायक प्रवक्ता बरती कई वर्ट से नहीं आने से नराज प्रतियों की चात्रों ने उत्तर प्रतियों की चात्रों ने अयोग और स्क्षेन देशाला परश्टर में धर ना दिया तो यहां किसी अधिकारी से चात्रों की वारता वगारा तो नहीं भी है यह देखिए यह आपर लिखा है और काउंटर पर शूतर ग्यापन दे दिया तो ग्यापन तो यहाँ पर 20-28 जा चुटे हैं। इसमें प्रतियों की चात्रों ने लिश्य प्रवक्ता भरतिय कब भी यह चारी करने के मांग में की है। और यह अब लिखा हुआ है कि यह अजय कुमार को भी ग्यापन दिया ग्यापन दिने वालों में जातर के नाम लिखी हुए है लेकिन हाँ एक बात सही है कि इस पर काम हो रहा लगातार लकातार काम हो रहा है वे ऋसकी परीड़ाम के लोग से कहा है कि लिक बात वो अंतिम चरण में हैं मुख्यमंत्री ने खुदी इसकी बारे में निर्देश दिये हैं और साथ में इस विग्यापन को आने में कम से कम 2-5 महिने अभी लगना तया है इसको लेकर कि अन्य समतार पत्र में भी जानकारी दीगी जैसे अमर जाला ने यहां पर लिखा है जल्द सुझे का आर्तविवात और होगी भरती यहीं पेपर में दिखा दूँगा आप लोगों को 2020 का उसमें भी ऐसी लिखा था वैसे इसको लेकर कि अगर सासन इस तर पर द आवेदन भरती कव होगी पता नहीं यह भारती जन्ता पार्टी वाले या उत्तर प्रदेश सरकार जो भी है मैं विरोधी नहीं हूं बिलकुल भी लेकिन मैं च्छात्रों का ही तैसी हूं और यहां पर दखिये लिखा एक तालीस सो पदों पर तेरह लाग आवेदन भरती क कब होगी इसका पाता नहीं है सहायता प्रफ्त मादमिक विध्यालियों में शिक्षित इसना तक तीजिटी और प्रवागता पिजिटी के चारगा एक सो तो तीजिटी पदों पर बढ़ती के लिए तेरह लाग से अधिक विरुजगारों के अंधिदार दो साल बाद भाद और परिक्षा ने की जा रही है और पुत्र प्रदेश के तेरह लाग परिवार इससे प्रभावित हैं सुप्रिम कोर्ट का डंड़ा पढ़ा था पिछली बार तो भरती रिकार्ट समय भेले ही पूरी हो गए थी 2021 लेकिन यह तीजिटी पीजिटी की विध्यारती ऐसे होते हैं कि यह अपनी भरती के स्पेशलिस्ट होते हैं घ्याता होते हैं पड़ते हैं लेकिशग इस ऐसा होता है कि यह विध्यारती दूसी बरतिओं में आथ नहीं मार सकते हैं आप कोई है किसी ने a b b s की डिगरी लिया हो या किसी ने engineering की डिगरी लिया हो तो इंजिरिंग बाले से का जा में भीएस बन जाओ, engineering vacancy नहीं आ रही है या MBB s बाले सका जा अथ तो इसा नहीं होता है लोग वाला तो यह जितना भी भरतीयों की कारपनाली है इसमें ब्यापक सुधार की जरूरत बहुत बड़े बतलाव की ज़रूरत पूजा खेटकर नप नहीं लेका UPSC ने पूजा खेटकर का चयान रद कर दिया ये तो हो नहीं था और ना आयस बनती कुछ दूसरी पोस्ट में जाती नीचे वाली लेकिन एक लालस ने पूरे घर का करियर जो हो बरबाद कर दिया लेक पूरे जिंदगी भर डड़डर के नौकरी करनी होगी आप लोग फस्जाओगे किसी लेकिसी दिन तो फस्जाओगे आयोग ने कहा कि UPSC ने उपलफ रिकार्ड की घहन जाच किये और उन्हें CSE 2022 की नीमों की प्रावधानों का उलंगन का दोसी पाय गया कारण बताव नो लोग ने का कि UPSC ने उन्हें 30 जुलाई को अपरान साल 3 बजे तक अपना जवाब देने के लिए अंति मौका दिया था लेकिन वन इजारिस्वा के बीतरमना इस प्रस्टिकर नहीं देख सेकते हैं वीडियो को आप लोग लाइक करने हैं और आपके कोई क्वेश्चन होता प्रक्मेंट बाक्स में पूर्श सकते हैं पोसिस करूंगा अगला वीडियो आपकी बातों का हो आपकी प्रस्टों का हो सहाय कुल सच्चु के 38 प्रस्टों पर होगी बढ़ती यूपियसी अगस्त के दूसरे हफ्ते में जारी करेगा विग्यापन लिगित परिच्चा और इंटर्वियो के मार्दम से होगा चैन अतार प्रदेश लोग सेवा आयोग राजविष्विद जारी है इस से पुरू वरस पर 2018 में इस बत्रदेश के बिग्यापन जारी किया था कोचिंग पर बड़ी कारवाई हो रही है यहां पर दे सकते हैं यहां प्रियाक राज में भी कारवाई शुरू हो गई है दिल्ली में हाथसे के बाद प्रदेश सरकार ने अवयद रूब से चल रहे है कोचिंग लइडरी की जाज के निर्देश दिए है प्रिडिये वीसी अर्वीन चौहानेश जोन में जाज के लिए टिम गड़ित की है जोन एक के जोनल अधिकारी संजी उपाध्या के निर्देशन में सिविल लाइज में कारवाई गई और टीम निपत्तका चौराह के पास करावधी डिजटल लाइडरी के जान्स की है बेस्मेंट में संजाल के कर लेअद्टन लाइडरी фин कर दी गई है और यहांबर जिनको जिनको नोटीस दिगई इसे का नाम निखा हुआ है प्रियाग ख्राज के बामला है विन करनेरी कोकेश पाछिटल सिव argument संभीम क्लासिज नैनी दर्टिशन पांट नैनी क्लाइमेक्स अकेडमी भाभा मौ दीप्तिमान अकेडमी शांतिपुरम इन कोचिंग्स पर कारवाई की गई है नोटीज दिया गया है अगरी सूचना है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर राज सरकार हुआ आयोग से तीन सिर्टा में जवाब मांगा है प्रकरार में 27 अगस्त्र को होगी यह आदेश नायमूर्थी जेज मुनीर ने दीपक कुमार वसात अने के याज के पर अधिवक्ता मुझीब एहमस सिद्धिकी को सुन करके दिया है नीचे मामला भी लिखा हुआ है कि मामला क्या है इसमें लिखा हुआ है कि इसमें 248 बेटियों को डीवी के लिए बुलाया गया 26 आरथन से पद भरे गया कि 27 विद्धार्थी योग विद्धार्थी नहीं मिलने कानव पद्धा वो रिक्त है इन पर आरथी पोटे में निक्ति की मांगी गई है कोड ने निबंदक को आदेश की प्रती सच्यू एकोनोमिक्स इस्टेक्टिक्स डिवीजन इस्टेट प्लानिंग इंस्टिटूट की निदेशक परिवार कल्याल विभाग और आयो को भिजने का आदेश जारी किया है वही पर कल यूपी टिपल एसी में दो तीन नोटी जारी की थी आपने देखा होगा सुपर टेंटर रे प्यादी को लेकर के और देर साम को कल जेई 2018 का परिडाम हो जारी कर दिया अब देखिए यब देखिए क्या बैग में पिस्टॉल लेकर के स्कूल पहुंचा नर्सरी का चात्र तीसरे के चात्र पर चलाई गोली के स्कूल में बढ़ती बढ़ा सवाल है आखिरकार बच्चों में इसी भावना कैसे आ रही है इतना जाता विक्षित कैसे हो रहा है कौन से बाउन बीटा इनोंने पिलिया बिहार के सुपॉल जिलेस से बहरान करने वाली घटना आई है जहां नर्सरी पढ़ने वाला पांच साल का एक बच्चा ब आज की वीडियो में इतना ही पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत धनवार